Welcome back my channel quick knowledge. तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक civil engineer की कि इनके क्या काम होते हैं और किस तरीके से आप एक civil engineer बन सकते हैं। On a future civil engineering करने के बाद क्या क्या जॉब अपॉर्चुनिटी होती है, गवर्नमेंट सेक्टर में क्या किस किस में वैकेंसियाँ निकलती हैं और private sector में आपको कहाँ कहाँ जॉब मिल सकती है और सैलरी आपको कितनी मिलेगी, ये टोटल बातें हम इस वीडियो। चलिए अब जानते हैं कि एक civil engineer का काम क्या होता है। तो civil engineer का काम होता है किसी प्रोजेक्ट के लिए डिजाइन तैयार करना, जैसे बिल्डिंग हो गया, रोड हो गई, एयरपोर्ट हो गए, हाउस हो गए, तो इन सब का एक स्ट्रक्चर तैयार करने का काम जो होता है वो civil engineer का काम होता है। ये काफ़ी जिम्मेदारी और जोखिम भरा होता है काम। Civil engineering दो तरीके से किया जाता है, एक तो आप जूनियर civil engineering कहलाते हैं, दूसरा आप senior civil engineer. Junior civil engineering क्या होता है, इसमें आप हाई स्कूल के बाद आप डिप्लोमा करके आप जूनियर civil engineer बन सकते हैं और इंटर के बाद बीटेक या बीई करके आप सीनियर civil engineer बन सकते हैं। आपने बीटेक civil engineer में किया और उसके बाद आगे भी पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसे हम मास्टर ऑफ civil engineer भी कहते हैं, एमटेक या एमई के नाम से जाना जाता है। Civil engineering में बहुत सारे विषय होते हैं, जैसे coastal engineering, structure engineering, construction engineering, earthquake engineering, environmental engineering, out house plant engineering, वार्षिक इंजीनियरिंग, जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग। विषयों में से आप किसी एक विषय को चूज करके इसके एक्सपर्ट भी बन सकते हैं।
करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो टेंथ के बाद आप जूनियर civil engineer के लिए आप पॉलिटेक्निक का फॉर्म भर सकते हैं और इंटर के बाद आप बीटेक के लिए या बीई कर सकते हैं। आपका इसके लिए इंटर में जो परसेंटेज है वो सिक्सटी परसेंट होना चाहिए विद पीसीएम के साथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के साथ। अब आ जाते हैं एडमिशन प्रोसेस में। तो भारत में इंजीनियरिंग जो कोर्स है बहुत ही पॉपुलर कोर्स है। हर साल लाखों बच्चे बीटेक करने के लिए एडमिशन की कोशिश लगे रहते हैं, जिनकी वजह से बहुत सारे जो टॉप मोस्ट आपके इंजीनियरिंग कॉलेज हैं उसमें अगर आपको एडमिशन लेना है तो बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन है। ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा कोशिश करनी पड़ेगी और इसके लिए आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा ताकि आप किसी अच्छे कॉलेज में अपना एडमिशन ले सकें। एक बात और फ्रेंड, अगर आपने पहले से पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा कोर्सेज कर रखे हैं तो आपका बीटेक के सेकेंड ईयर में आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा। तो कुछ एंट्रेंस टेस्ट देने होंगे, जैसे J double E main, A P E M C E T, J double E advance और B I T S A T जैसे आपको टेस्ट क्वालिफाई करने पड़ेंगे। इस टेस्ट में जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो इंटर के बेस पे होते हैं। करने के लिए कुछ टॉप मोस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज की बात करें तो जैसे I I T Bombay, I I T Delhi, I I T Kanpur, B I T I I T Kharagpur. इस प्रकार आई I T की लगभग तेईस ब्रांचेज इंडिया में हैं। और civil engineering करने के लिए जो सेकेंड चॉइस स्टूडेंट की होती है वो एन I T होती है। एन I T की लगभग इकतीस ब्रांचेज इंडिया में है। स्टूडेंट की जो नेक्स्ट चॉइस होती है बी I T S होती है, बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ, जो कि बिलानी है में है, राजस्थान में। कॉलेजों के बाद अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो आप आई I T के जो मार्क्स होते हैं उसके बेस पे आप अपने स्टेट में किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। बात हम आपको ज़रूर बताना चाहेंगे कि चार साल का आपने कोर्स पूरा किया, इसके बाद आप इंटर्नशिप ज़रूर करें, क्योंकि इसके दौरान आपको काम करने का एक्सपीरियंस हो जाएगा। साल काम करने के बाद आप लाइसेंस के लिए ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि लाइसेंस मिल जाने के बाद आप एक प्रोफेशनल civil engineer बन जाएंगे। देखिए, जॉब अपॉर्चुनिटी की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों जगह जॉब की अपॉर्चुनिटी हमेशा बनी रहती है। इसके साथ अगर आप जॉब नहीं करना चाहते तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड भी हो सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें तो टॉप टॉप फाइव जॉबें जो हैं वो civil engineer के लिए हैं। आपके पास पैसा, रुतबा, पैशन सब कुछ रहता है। पहली जो जॉब है वो है इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस की। इसमें आपको बीटेक होना चाहिए कैंडिडेट को, उसके साथ आपको प्री एग्जाम देना है, उसके बाद फिर मेन देना है और फिर इंटरव्यू देना है। अगर इसमें सैलरी की बात करें तो fifty six thousand salary plus extra allowances. इसके बाद I S R O ISRO में जॉब निकलती रहती है। इसके लिए आपका बीटेक या बीई होना चाहिए। एग्जाम पैटर्न जो होगा वो रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होंगे। इसमें भी सैलरी की बात करें तो जो स्टार्टिंग सैलरी होती है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड होती है, उसके साथ साथ आपके एक्स्ट्रा अलाउंसेस अलग मिलते हैं। इसके बाद military में डी आर डी ओ की जॉब होती है। इसके लिए अगर आपने एग्जाम गेट क्वालिफाई कर रखा है तो आपको सिर्फ इंटरव्यू देना पड़ेगा। इसमें जो सैलरी होती है वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड होती है, पचहत्तर हज़ार। इसके बाद एन डी ए आर्मी में जॉब निकलती है। इसमें भी जो सैलरी होती है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड होती है स्टार्टिंग सैलरी। आपकी जो बात करें वो डी एम आर सी है, दिल्ली दिल्ली मेट्रो। इसमें भी स्टूडेंट का बी या बीटेक होना चाहिए। इसकी जो स्टार्टिंग सैलरी है वो थर्टी नाइन थाउजेंड है और एक्स्ट्रा अलाउंसेस अलग से। देखिए फ्रेंड्स, ये टॉप मोस्ट जॉबें हैं जो गवर्नमेंट सेक्टर में हर साल निकलती हैं। फ्रेंड्स, ये तो रही गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है। आपने कुछ समय तक गवर्नमेंट सेक्टर में भी जॉब किया है या प्राइवेट सेक्टर में जॉब किया है और आपका मन काम करने में अब नहीं लगता है, आप चाहते हैं कि आपका खुद का बिजनेस हो तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड भी बन सकते हैं। इसके लिए आपके पास civil engineer का आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। फ्रेंड्स, civil engineer से रिलेटेड मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। फिर भी अगर आपको लगता है कि हमसे कोई इन्फॉर्मेशन छूट गई है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thanks for watching my video. Please share, like and subscribe.